नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मुंबई से अमृतसर आ रही गोल्डन टेंपल मेलगाड़ी संख्या एक दो नौ ज़ीरो तीन पर शनिवार रात अज्ञात युवकों ने पत्थर फेंके। हालांकि इससे कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन हादसे से गाड़ी के अंदर मौजूद पैसेंजर्स में अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया। रात ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर अमृतसर पहुंचने के बाद रेलवे पुलिस ने इस मामले में जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार बारह मई को ट्रेन मुंबई से रवाना हुई थी। तेरह मई की रात यह ट्रेन बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर व्यास रेलवे स्टेशन से रवाना हुई। कुछ मिनटों के बाद ही ट्रेन पर जोर जोर से पत्थर गिरने की आवाजें आने लगी। स्थिति तब अधिक संवेदनशील हो गई जब ट्रेन के A C coach B one B two की कांच की खिड़कियों पर पत्थर गिरे। मुंबई से अमृतसर आ रहे प्रवीण जैन ने बताया कि घटना से ट्रेन में एसी कोच बी वन और बी टू की कई खिड़कियां टूट गई। ट्रेन में डबल लेयर कांच होने के कारण पैसेंजर्स को कोई नुकसान नहीं हुआ। खिड़कियों की बाहरी परत टूटी, लेकिन अंदर के शीशों में सिर्फ क्रैक आया, जिससे पैसेंजर्स को नुकसान होने से बच गया। अगर भीतरी कांच भी टूट जाता तो अंदर बैठे पैसेंजर्स कांच व पत्थरों से चोटिल हो सकते थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।